गूर्वानिंग दोफ्तूं, अभी बजर हैं सुबा के सारे छे, काफी सारा कीड़ा हो गया यार घर में, तो दबाई मागना है, चलिए भी खाता हूं आप लोगो, ये तो जन्तु जीकर है दोफ्त में, इससे तो आप लोग काफी वासिव होंगे, तो इसका नाम तो जानते होंगे, इसको बताने का ज़रूरत तो है नहीं मेरे को, तो घर में काफी जादा हो गया है, और ये कहीं अगर शरीर पे पढ़ गया तो फिर दो-तिन दिन के लिए तो उसका क्या हस्र होता है जानते होंगे आप लोग, तो इसको मानने के लिए हम लोगो कुपना सक्का शिर इकाव करेंगे तो भाई टंकी में जवाई डाल रहा है, तो इसको पानी डाल लिए है और ये जिलगो है दूस्तों इससे असानी से खतम हो जाता है, तो आप लोग भी अगर हम लोग के मतलब एरिया में तो इसको खबरा पिल लिए बोलते हैं, आप लोग क्या वोलते हैं आप लोग कमेंट करके जरूर बताएगा, और इसमें पाले से थोड़ा सा तुथा सफ़ज सफ़ज दीख रहा है, तो इसको हम लोग अभी धकन डालेंगे इसमें, और उसके बाद छिटकाव करेंगे इसमें, जहां जहां पर कीड़ा है, वहां सब तरक छिटना पड़ेग अरगम अर्गं भ्लीय रुके । भ्लीय रुके आ रखो धर्गो तो घर के आंगांग सेड्ड में ज्यादा है दोस्तों यह छोटे-छोटे हो रहे हैं अभी यह देख्यें कि आप लोग के हाँ यह जो कीड़ा है दोस्तों यह है कि नहीं कोमेंट करके जरूर बताईएगा और इससे अब लोग परिसान हैं कि नहीं है वह भी बताईएगा और सॉल्यूसन चाहते हैं तो खिटनासक का चिड़काओ कर दें इसमें मतलब बिलबो का दोस्तों तो तूरत साफ हो जाता है मतलब नीचे उपर में जितने भी रहते हैं वह गिर के नीचे आ जाते हैं मरके और उसके बाद उसको जाड़ू से साफ करके फेक दीजिए तो दुस्तों वीडियो कैसा लगा कोमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और स्यार करिएगा धन्यवाद